नमस्कार दोस्तों, मैं आपका दोस्त अरुण हाजिर है एक नई वीडियो के साथ। दोस्तों आज हम एलजी की ये चौदह इंच की सीआरटी टीवी है और इसमें एक ऐसी फॉल्ट थी जो कि बिना आईसी चेंज किए हुए ठीक नहीं होने वाली थी। दोस्तों आज यहाँ पे आपको एलजी का लोगो दिख जाता है। तो इसका फॉल्ट मैंने आ, सही किया है और मैंने सोचा कि आप सभी के लिए मैं ये वीडियो बनाऊं। तो सबसे पहले आइए मैं आपको ये दिखा देता हूँ कि इसमें फॉल्ट क्या थी। तो यहाँ पे आपको जैसा कि मैंने दिखाया, सेट को मैंने ऑन कर दिया है और ऑन करने के बाद इसको हम यहाँ पे जैसा आपको देख पा रहे हैं रास्टर प्लेन आ रहा है। जब मैंने ऑन कर दिया तो सामान्यतः आपको टीवी में अगर वो चैनल वाले मोड पे लगा हुआ है तो वहाँ पर मच्छर मच्छर यानी डॉट डॉट करके बिंदी आती है, लेकिन ये प्लेन रास्टर है। अब इसको हम ए बी पे करके आपको दिखा दे रहे हैं कि एक्चुअल फॉल्ट इसमें क्या है। तो आइए हम वीडियो की लीड यहाँ पे लगा के दिखाते हैं। दोस्तों जैसे ही हम इसमें वीडियो कनेक्ट करते हैं, ए बी जो लिखा हुआ है कोने पे, ये आपको यहाँ से हट जाता है, यानी कि वीडियो हमारा कनेक्ट हो चुका है। तो दोस्तों यहाँ पे ए बी हट गया है, लेकिन हमें वीडियो दिखाई नहीं देती है, लेकिन हमारा वीडियो यहाँ पे कनेक्टेड हो चुका है। और जब हम ई एस टी से अगर लाइट बढ़ाते हैं तो हमको यहाँ पे बहुत हल्की हल्की वीडियो दिखाई देती है। आइए मैं बढ़ा के आपको दिखाता हूँ। यहाँ पे आपको बैक में बहुत हल्की सी वीडियो दिखाई देगी। दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दें, जिससे हमारे द्वारा बनाई गई वीडियो की नई नई नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। तो दोस्तों ये होती है AVL की फाल्ट, और AVL की फाल्ट जो हमारी होती है ये ई एस टी और एक सप्लाई आती है यहाँ आईसी पे, सिस्टम आईसी पे। इस सप्लाई के कारण ये ऐसी फाल्ट होती है। तो यहाँ पे मैंने सब कुछ चेक किया और मुझे लगभग लगभग सारे कंपोनेंट सही मिले, लेकिन फिर भी ये फॉल्ट दूर नहीं हो रही थी। तो मैं यहाँ पे एक शॉर्टकट तरीका अपनाया हूँ, मैं आपको बताता हूँ। पहले तो मैं आइए आपको दिखा देता हूँ। दोस्तों यहाँ पे वन टेन की सप्लाई जो है दो रजिस्टर की सीरीज करके यहाँ से, और आगे एक यहाँ पे आपको दिखा दे रहा हूँ, यहाँ पे 110 वोल्ट की सप्लाई आती है और उसके बाद यहाँ पे दो रजिस्टर लगे हैं सीरीज में। फिर उसके बाद एक रजिस्टर लगा है दोस्तों, उसके बाद ये सप्लाई आगे बढ़ती है। यहाँ पे ऊपर वन के का रजिस्टर लगा होता है और वन के रजिस्टर से होते हुए ये AVL के पिन पे सप्लाई चली जाती है ई एस टी पे, और उसी सप्लाई में से एक जीनर Diode लगा के ये सप्लाई आगे जाती है सिस्टम आईसी को। तो ये वन के की रजिस्टर है, सामान्यतः यही ख़राब होती है, ज़्यादातर आपको फॉल्ट मिली होगी कि वन के वाली रजिस्टर ओपन हो जाती है तो ऐसी फॉल्ट आती है। लेकिन यहाँ पे दोस्तों रजिस्टर सही है और मैंने यहाँ पे रजिस्टर दूसरी भी आ, लगाई हुई है। दोस्तों सेट कहीं बनने के लिए गया था, काफ़ी छेड़ा हुआ था, तो मैंने भी इसमें देखा और जहाँ तक सारी सप्लाइयाँ मुझे भी यहाँ पे ओके मिल रही थी।
तो उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको दिखा देता हूँ कि पहले हमें चेक क्या-क्या करना होता है। यहाँ से एक सप्लाई आती है दोस्तों, जो कि आपकी AVL के लिए सप्लाई EST पे जाती है, जीनर Diode से ट्रांजिस्टर से होते हुए EST पे जाती है। अब ये वन के की रजिस्टर है दोस्तों, यहाँ पे ये हमें सही मिली थी। आइए मैं आपको सप्लाई मल्टीमीटर से चेक करके भी दिखा देता हूँ, इसे आपको और अच्छे से समझ में आ जाए। दोस्तों यहाँ पे आप देख पा रहे हैं 110 वोल्ट की सप्लाई प्लस बी पे है और AVL जो EST की पिन है यहाँ पे भी लगभग पाँच साढ़े पाँच वोल्ट के आसपास सप्लाई पहुँच रही है। इसका मतलब हमारा रजिस्टर सही है, तभी सप्लाई यहाँ आगे पहुँच रही है। वन के रजिस्टर की हम दोनों साइड में आपको चेक करके दिखा दे रहे हैं, यहाँ भी सप्लाई हमें अच्छी तरीके से मिल रही है। तो दोस्तों ये सब सारी चीज़ें सही करी, चेक करा, लेकिन ये फॉल्ट सही नहीं हुई। अब यहाँ पे भी मैं आपको दिखा देता हूँ, जो पिन पे सप्लाई जाती है वहाँ भी कोई सप्लाई नहीं पहुँच रही है। ये सप्लाई दोस्तों ये आप देख पा रहे हैं, यहाँ से सीधे जीनर Diode से होते हुए एक कोने पे यहाँ पे ट्रांजिस्टर लगा हुआ है और इस ट्रांजिस्टर से फिर सीधे आपके आईसी पे चली जाती है। तो ट्रांजिस्टर भी चेंज करा हुआ है, इसका रजिस्टर भी चेंज करा हुआ है, सारी चीज़ें यहाँ पे करके देखी जा चुकी हैं, लेकिन फॉल्ट सेम ही है। जिस तरीके की फॉल्ट थी सेम वही फॉल्ट यहाँ पे दिखाई दे रही है। मैं आपको ये चेक करके दिखाता हूँ। AVL की सप्लाई जहाँ पहुँचनी चाहिए वहाँ ज़ीरो वोल्ट है और वीडियो भी हमें कुछ नहीं दिखाई दे रहा है। तो अब हम यहाँ पे क्या करेंगे, उसका एक मैंने शॉर्टकट ट्रिक यहाँ पे आपको दिखा देता हूँ मैं। ये है Diode और इस Diode के माध्यम से मैं यहाँ पे दो Diode इस्तेमाल करूँगा और Diode लगा के मैं सेट को ओके कर लेता हूँ। तो दोस्तों कुछ इस तरीके से आपको दो Diode जोड़ लेने हैं और ये सीरीज में जोड़ने हैं। सीरीज में क्यों जोड़ने हैं मैं आगे आपको बता देता हूँ। सबसे पहले आप ध्यान से देख लें इसको किस तरीके से आपको कनेक्टेड करना है। तो यहाँ पे दो Diode मैंने जोड़ लिया है और उसके बाद कहाँ इसको लगाना है आइए मैं आपको दिखा देता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पे दोस्तों ये हमारा जो AVL के लिए सप्लाई जाती है, इसको मैं थोड़ा क्लीन कर लेता हूँ ब्रश से, क्योंकि यहाँ पे काफ़ी जो है पेस्ट वगैरह लगा हुआ है। इसको क्लीन करके मैं आपको आगे दिखाता हूँ कि ये आपको किस पिन पे सप्लाई जोड़ देनी है। तो सबसे पहले मैं पेट्रोल से थोड़ा सा इसको क्लीन करता हूँ, जिससे हमें पिन अच्छी तरीके से दिखे और हमें समझ में आए कि सप्लाई कहाँ पे जोड़नी है। अब इसको मैं आपको जूम करके और दिखा देता हूँ। थोड़ा पेट्रोल सूख जाने दीजिए।
क्योंकि जब सूख जाएगा तभी हमें अच्छी तरीके से दिखेगा। तो दोस्तों यहाँ पे हमने इसको जूम कर लिया है। अब आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा होगा एक पिन है और यहाँ पे दोस्तों लिखा हुआ है बी सी एल। आप देख लें इस पिन पे बी सी एल लिखा हुआ है और इसी पिन पे हमें सप्लाई जानी चाहिए। ये आप एक बार क्लियर कर लें, बी सी एल लिखा रहता है और इसी बी सी एल पिन पे हमें सप्लाई देनी है लगभग दो वोल्ट के आसपास। तो ये Diode हम सीरीज में क्यों लगा रहे हैं, इसका रीज़न यही है कि सीरीज में करने से हमारे Diode से वोल्टेज कम हो जाती है और ये वोल्ट्स हम आपको यहाँ बी सी एल पिन पे कनेक्ट कर देंगे। तो यहाँ पे पिन सीधे बी सी एल से इधर आई हुई है क्योंकि वहाँ जोड़ना संभव नहीं है, पिन नज़दीक नज़दीक है। तो यहाँ पे हम Diode को कनेक्ट कर देते हैं और दो वोल्ट की सप्लाई दे देते हैं। तो यहाँ पे ये प्रिंट सीधे आई हुई है, इस पे हम Diode को कनेक्टेड कर देते हैं पीसीबी पलट के। तो दोस्तों यहाँ पे मैंने पीसीबी पलट के ये Diode लगा दिया है, जैसा कि मैंने आपको पीसीबी पीछे दिखाया, बीएलसी वाले पिन पे ये हमें जोड़ दिया है। यहाँ पे आपको क्लियर मैं आपको जूम करके दिखा दे रहा हूँ। इस तरीके से हमें जोड़ लेना है इस Diode को। उसके बाद दोस्तों यहाँ एक रेगुलेटर सर्किट बनाई गई है, ये 3.3 वोल्ट के लिए सप्लाई बनाई गई है। और इस रेगुलेटर सर्किट में दोस्तों ये बीच वाले पिन पे आउटपुट सप्लाई तीन वोल्ट होती है। तो मैं क्या करता हूँ, इसी की हीट सिंक पे इसको जोड़ देता हूँ, जिससे हमें यहाँ पे तीन वोल्ट की सप्लाई मिल जाएगी। उसके बाद मैं आपको चेक करके भी दिखा देता हूँ कि तीन वोल्ट की सप्लाई दोस्तों किस तरीके से यहाँ पे स्टेप डाउन होके और आईसी को जाती है। तो सबसे पहले मैं इसको सोल्डर कर देता हूँ, या आप यहाँ पे भी सोल्डर कर सकते हैं या पीछे से पलट के भी सोल्डर कर सकते हैं, यानी कि हमें तीन वोल्ट की सप्लाई इसको देनी है। तो यहाँ पे मैं आपको जोड़ के दिखा देता हूँ, थ्री पॉइंट थ्री वोल्ट की सप्लाई यहाँ पे आती है दोस्तों। उसके बाद मैं मल्टीमीटर से आपको चेक करके भी दिखाता हूँ, जिससे आप थोड़ा श्योर हो जाएं। और इस तरीके के अगर फॉल्ट आए तो आप खुद से भी इसको आसानी से कर सकते हैं। बहुत ही आसान ट्रिक है और इससे आपके पैसे भी बच सकते हैं, आईसी भी चेंज नहीं करनी पड़ेगी। तो आइए मैं आपको दिखा देता हूँ। मैं डीसी मल्टीमीटर को डीसी मोड पे करके और आपको चेक करके दिखाता हूँ। यहाँ पे दोस्तों देख पा रहे हैं रेगुलेटर सर्किट पे ये थ्री पॉइंट थ्री वोल्ट की सप्लाई हमको यहाँ पे मिल रही है। अब मैं Diode से दूसरे Diode पे जाता हूँ तो यहाँ पे दोस्तों सप्लाई स्टेप डाउन होके लगभग दो वोल्ट के आसपास मिल जा रही है। अब यहाँ पे हमारा फॉल्ट सही हो चुका है। आइए मैं आपको सेट बंद करके और फिर ऑन करके दिखाता हूँ। यहाँ पे जो रास्टर आता है वो अभी देखो किस तरीके से हट जाएगा और हमारा सेट ओके हो जाएगा। तो मैंने पावर ऑफ कर दिया है और इसको ऑन करता हूँ। देखिए यहाँ पे डॉट डॉट बिंदी आ गई, मच्छर बोलते हैं कुछ लोग, तो ये दिखाई दिया तो इसका मतलब हमारा सेट ओके हो गया है। AVL सिस्टम हमारा काम करने लगा है। दोस्तों यहाँ पे मैंने वीडियो भी कनेक्ट कर दिया है और हमको वीडियो यहाँ से अच्छी तरीके से दिखाई दे रही है। तो दोस्तों इस तरीके की अगर फाल्ट आपको मिलती है तो आप ये दो Diode लगा के सब ट्राई कर सकते हैं। 3.3 वोल्ट की सप्लाई दे के BLC पिन को ये फाल्ट आप दूर कर सकते हैं। परेशान होने की आपको कोई ज़रूरत नहीं है। तो अगर दोस्तों हमारी वीडियो पसंद आई हो तो इसको एक बार लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करें जिससे और लोगों का भी काम हो सके। और दोस्तों अगर कोई इसमें सुझाव या सलाह आप देना चाहते हैं बेहिचक आप कमेंट में ज़रूर हमें बताएं। हम।